part8 श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री रामचरितमानस उत्तरकांड। पुनि कृपाल लियो बोली निषादा, दीने भूषण बसन प्रसादा। जाऊ भवन मम सुमिरन करयूं, मन क्रम वचन धर्म अनुसरयूं।
फिर कृपालु श्री राम जी ने निषाद राज को बुला लिया और उसे भूषण वस्त्र प्रसाद में दिए। फिर कहा, अब तुम भी घर जाओ, वहाँ मेरा स्मरण करते रहना और मन वचन तथा कर्म से धर्म के अनुसार चलना।
तुम मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रह्यो पुर आवत जाता। बचन सुनत उपजा सुख भारी, परयों चरण भरि लोचन बारी।
तुम मेरे मित्र हो और भरत के समान भाई हो, अयोध्या में सदा आते जाते रहना। यह वचन सुनते ही उसको भारी सुख उत्पन्न हुआ। नेत्रों में आनंद और प्रेम के आंसुओं का जल भरकर वह चरणों में गिर पड़ा।
चरण नलिन उर धरि देह आवा, प्रभु सुभाव परिजन ही सुनावा। रघुपति चरित देखी पुरबासी, पुनि पुनि कई धन्य सुख राशि।
फिर भगवान के चरण कमलों को हृदय में रखकर वह घर आया और आकर अपने कुटुंबियों को अपने प्रभु का स्वभाव सुनाया। श्री रघुनाथ जी का यह चरित्र देखकर अवधपुरी वासी बार बार कहते हैं कि सुख की राशि श्री रामचंद्र जी धन्य हैं।
राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भये गए सब शोका। बैरु न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई।
श्री रामचंद्र जी के राज्य पर प्रतिष्ठित होने पर तीनों लोग हर्षित हो गए। उनके सारे शोक जाते रहे, कोई किसी से वैर नहीं करता। श्री रामचंद्र जी के प्रताप से सबकी विषमता, आंतरिक भेदभाव मिट गए।
वर्णाश्रम निज निज धर्म निरत वेद पथ लोक चलहि सदा पावहि सुख। नहीं भय शोक न रोग। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
सब लोग अपने अपने वर्ण और आश्रम के अनुकूल धर्म में तत्पर हुए सदा वेद मार्ग पर चलते हैं और सुख पाते हैं। उन्हें न किसी बात का भय है, न शोक है और न कोई रोग ही सताता है।
दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं कहु व्यापा। सब नर करई परस पर प्रीति, चलई स्वधर्म निरत श्रुति रीति।
राम राज्य में दैहिक, दैविक और भौतिक ताप किसी को नहीं व्यापते। सब मनुष्य परस्पर प्रेम करते हैं और वेदों में बताई हुई नीति में तत्पर रहकर अपने अपने धर्म का पालन करते हैं।
चारिउ चरण धर्म जग माही, पूरी सराह सपने अगनाही। राम भगति रत नर अरु नारी, सकल परम गति के अधिकारी।
धर्म अपने चारों चरणों सत्य, शौच, दया और दान से जगत में परिपूर्ण हो रहा है। स्वप्न में भी कहीं पाप नहीं है। पुरुष और स्त्री सभी राम भक्ति के परायण हैं और सभी परम गति के मोक्ष के अधिकारी हैं।
अल्प मृत्यु नहीं कवने पीरा, सब सुंदर सब बिरुज शरीरा। नहीं दरिद्र को दुखी ना दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना।
छोटी अवस्था में मृत्यु नहीं होती, न किसी को कोई पीड़ा होती है। सभी के शरीर सुंदर और निरोग हैं। न कोई दरिद्र है, न दुखी है और न दीन ही है, न कोई मूर्ख है और न शुभ लक्षणों से हीन ही है।
सब निर्धब धर्म रत दीनी, नर अरु नारी चतुर सब गुनी। सब गुण गए पंडित सब ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी।
सभी दंभ रहित हैं, धर्म परायण हैं और पुण्य आत्मा है। पुरुष और स्त्री सभी चतुर और गुणवान हैं, सभी गुणों का आदर करने वाले और पंडित हैं तथा सभी ज्ञानी हैं। सभी कृतज्ञ दूसरों के किए हुए उपकार को मानने वाले हैं। कपट चतुराई किसी में नहीं है।
राम राज नभ गेस सुनु, सचराचर जग माही। काल कर्म सुभाव गुण कृत दुख काहू नाही। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रव उसो दशरथ अजिर बिहारी।
काक भुशुंडी जी कहते हैं, हे पक्षीराज गरुड़ जी सुनिए, श्री राम के राज्य में जड़ चेतन सारे जगत में काल, कर्म, स्वभाव और गुणों से उत्पन्न हुए दुख किसी को भी नहीं भाते, अर्थात इनके बंधन में कोई नहीं है।
भूमि सप्त सागर मेखला, एक भूप रघुपति कोसला। भुवन अनेक रोम प्रति जासु, ये प्रभुता कछु बहुत न तासु।
अयोध्या में श्री रघुनाथ जी सात समुद्रों की मेखला वाली पृथ्वी के एकमात्र राजा हैं, जिनके एक एक रोम में अनेकों ब्राह्मण है, ब्रह्मांड है। उनके लिए सात द्वीपों की यह प्रभुता कुछ अधिक नहीं है।
सो महिमा समुझत प्रभु केरी, यह बरनत हीनता घनेरी। सो महिमा खगेश जिन जानी, फिर यही चरित तिनौ रतिमानी।
बल्कि प्रभु की उस महिमा को समझ लेने पर तो यह कहने में कि वे सात समुद्रों से घिरी हुई सप्त द्वीपमयी पृथ्वी के एक छत्र सम्राट हैं, उनकी बड़ी हीनता होती है। परंतु हे गरुण जी, जिन्होंने वह महिमा जान भी ली है, वे भी फिर इस लीला में बड़ा प्रेम मानते हैं।
सो जाने कर फल ये लीला, कहीं महामुनि बर दस सीला। राम राज कर सुख संपदा, बरनि न सक फनीस सारदा।
क्योंकि उस महिमा को भी जानने का फल यह लीला ही है। इंद्रियों का दमन करने वाले श्रेष्ठ महामुनि ऐसा कहते हैं। राम राज्य की सुख संपत्ति का वर्णन शेष जी और सरस्वती जी भी नहीं कर सकते।
सब उदार सब पर उपकारी, विप्र चरण सेवक नर नारी। एक नारी व्रत रत सब झारी, ते मन बच क्रम पति हितकारी।
सभी नर नारी उदार हैं, सभी परोपकारी हैं और ब्राह्मणों के चरणों के सेवक हैं। सभी पुरुष मात्र एक पत्नी व्रती हैं। इसी प्रकार स्त्रियाँ भी मन, वचन और कर्म से पति का हित करने वाली हैं।
दंड जतिन कर भेद जहाँ, नर्तक नृत्य समाज। जीतहु मनहि सुनहि अस, रामचंद्र के काज। राज मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
श्री रामचंद्र जी के राज्य में दंड केवल सन्यासियों के हाथों में है और भेद नाचने वालों के नृत्य समाज में है, और जीतो शब्द केवल मन के जीतने के लिए ही सुनाई पड़ता है। अर्थात राजनीति में शत्रु को जीतने तथा चोर डाकू आदि को दमन करने के लिए साम, दान, दंड और भेद ये चार उपाय किए जाते हैं। राम राज्य में कोई शत्रु है ही नहीं, इसलिए जीतो शब्द केवल मन के जीतने के लिए कहा जाता है। कोई अपराध करता ही नहीं, इसलिए दंड किसी को नहीं होता। दंड केवल दंड शब्द केवल सन्यासियों के हाथ में रहने वाले दंड के लिए ही रह गया है तथा सभी अनुकूल होने के कारण भेद नीति की आवश्यकता ही नहीं रह गई। भेद शब्द केवल सुरताल के भेद के लिए ही कामों में आता है।
फूलई फरई सदा तरु कानन, रही एक संग गज पंचानन। खग मृग सहज बयरु बिसराई, सबने परस पर प्रीति बढ़ाई।
वनों में वृक्ष सदा फूलते और फलते हैं। हाथी और सिंह एक साथ रहते हैं। पक्षी और पशु सभी ने स्वाभाविक वैर भुलाकर आपस में प्रेम बढ़ा लिया है।
कूजई खग मृग नाना वृंदा, अभय चरई बन करई आनंदा। शीतल सुरभि पवन में मंदा, गुंजत अली लै चली मकरंदा।
पक्षी मीठी मीठी बोलते हैं। भांति भांति के पशुओं के समूह वन में निर्भय विचरते और आनंद करते हैं। शीतल मंद सुगंधित पवन चलता रहता है। भौरे पुष्पों का रस लेकर चलते हुए गुंजार करते जाते हैं।
लता बिटप मागे मधु चवही, मन भावतो धेनु पय स्रवही। शशि सपन्न सदा रह धरनी, त्रेता भई कृत जुग कई करनी।
बेले और वृक्ष मांगने से ही मकरकंद मकरंद टपका देते हैं। गायें मनचाहा दूध देती हैं। धरती सदा खेती से भरी रहती है। त्रेता में सतयुग की करनी हो गई है।
प्रगट किरण विविध मणि खानी, जगदात्मा भूप जग जानी। सरिता सकल बही बरबारी, शीतल अमल स्वाद सुखकारी।
समस्त जगत के आत्मा भगवान को जगत का राजा जानकर पर्वतों ने अनेक प्रकार की मणियों की खानें प्रकट कर दी। सब नदियाँ श्रेष्ठ, शीतल, निर्मल और सुखप्रद स्वादिष्ट जल बहाने लगी।
सागर निज मर्यादा रही, डारे रतन तटन नर लही। सरसी सरसिज संकुल सकल तड़ागा, अति प्रसन्न दस दिशा विभागा।
समुद्र अपनी मर्यादा में रहते हैं। वे लहरों द्वारा किनारों पर रत्न डाल देते हैं जिन्हें मनुष्य पा जाते हैं। सब तालाब कमलों से परिपूर्ण है। दसों दिशाओं के विभाग अत्यंत प्रसन्न है।
विदुमहि पूर मयुख नहीं, रबि तब जेतनहि काज। मागे बारिद देहि जल, रामचंद्र के राज। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
श्री रामचंद्र जी के राज्य में चंद्रमा अपनी किरणों से पृथ्वी को पूर्ण कर देते हैं। सूर्य उतना ही तपते हैं जितने की आवश्यकता होती है और मेघ मांगने से जब जहां जितना चाहिए उतना ही जल देते हैं।
जय सिया राम।
जय सिया राम।